हेलो दोस्तों, Mithila Zone में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि सुपौल रेलवे स्टेशन से लेकर पटना तक के लिए एक्सप्रेस ट्रेनों के लिए या फिर लंबी दूरी ट्रेनों के लिए या फिर पटना के लिए ट्रेनों के लिए काफ़ी दिनों से मांग की जा रही है। और दोस्तों, यहाँ के क्षेत्रवासी जो है इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा परेशान है कि अभी भी जो है उनको यहाँ पे कोई भी लंबी दूरी की ट्रेन पकड़ने के लिए या फिर वो पटना ही हो जाने के लिए सहरसा या फिर दरभंगा जाना पड़ता है। तो इसी के लिए दोस्तों जो है काफ़ी दिनों से आवाज़ उठ रही है और आज ये आवाज़ जो है दोस्तों थोड़ा ऊंचे स्तर पर जो है उठी है। अब जो है सांसद से भी सदस्य जो है आगे आ रहे हैं और सुपौल से लेकर जो है पटना के लिए ट्रेन के लिए मांग कर रहे हैं। आइए दोस्तों, आज के बारे में मैं आप सभी को पूरी जानकारी देता हूं कि क्या है ये अपडेट। पूरा वीडियो दोस्तों आप सभी अंत तक बने रहिए और चैनल पर नए हैं तो ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
दोस्तों सबसे पहले आप सभी देखिए एक बार की हेडिंग क्या है। सुपौल से लेकर पटना के लिए एक जोड़ी ट्रेन चलाई जाए विजेंद्र। दोस्तों ये हमारे जो है माननीय सांसद है बिजेंद्र प्रसाद यादव, जिन्होंने जो है सुपौल से लेकर पटना के लिए ट्रेन चलाए जाने के लिए एक बार फिर से जो है मांग की है। आइए दोस्तों आप सभी को पूरी जानकारी के लिए बताता हूँ कि उन्होंने जो है और क्या क्या कहा है इसमें। दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हो कि हमारे जो है सांसद बिजेंद्र प्रसाद यादव जी ने जो है हमारे रेल मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव जी को जो है एक पत्र भी लिखा है इसको लेकर कि सुपौल से लेकर पटना तक जो है एक ट्रेन को चलाया जाए। और वो बाकी बातें कहते हैं कि सुपौल जो है हमारा एक सीमावर्ती जिला है जहां काफ़ी वर्षों के बाद जो है रेल यात्रा जो है शुरू की गई है। सुपौल से सरायगढ़ व निर्मली के बीच जो है स्थायी रेल लाइन करीब जो है छियासी वर्षों के बाद जो है फिर से शुरू किया गया है, लेकिन अभी भी जो यहाँ के लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। उसके बाद जो वो लिखते हैं कि वर्तमान में जो है यहाँ पे तीन जोड़ी ट्रेन चलाई जा रही है झंझारपुर, निर्मली, सरायगढ़, सुपौल के रास्ते। इन सभी कार्यों के लिए सुपौल जिला की जनता आपका हृदय से आभार प्रकट करती है। वर्तमान में सुपौल में किसी स्टेशन से पटना के लिए एक भी ट्रेन नहीं है। इससे इस ज़िले के लोगों को राजधानी पटना जाने में बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में सहरसा से सुपौल होकर सरायगढ़, निर्मली, झंझारपुर, दरभंगा, हाजीपुर होते हुए पटना के लिए एक जोड़ी ट्रेन चलाने की आवश्यकता है। यानी दोस्तों इस पत्र में जो है वो जिस रूट की बात कर रहे हैं वो रूट होने वाला है सहरसा से सुपौल, सरायगढ़, निर्मली, झंझारपुर, दरभंगा। यानी कि दोस्तों ये रूट मतलब एक पूरा क्रॉस सेक्शन बनने वाला है। पहले जो है ट्रेन सहरसा से जाने वाली है सुपौल के रास्ते सरायगढ़, उसके बाद सरायगढ़ से निर्मली, झंझारपुर होते हुए जो ये ट्रेन निकलेगी दरभंगा की तरफ से हाजीपुर आगे पटना जाएगी। तो इस बात का जो है ये मांग कर रहे हैं। और दोस्तों आगे के लिखते हैं कि इससे सुपौल, मधुबनी व दरभंगा के साथ नेपाल के लोगों को राजधानी पटना आने जाने में सुविधा होगी। तो ये बात उन्होंने बिल्कुल सही लिखी है, क्योंकि सुपौल जिला जो है हमारा वो एक बॉर्डर के पास का जिला है, जिससे कि जो है यहाँ पर अगर ट्रेन की सुविधा दी जाती है या फिर वो सरायगढ़ से दी जाए या फिर निर्मली से दी जाए तो यहाँ के लोगों को जो है काफ़ी ज़्यादा सुविधा होगा पटना जाने में। वैसे दोस्तों हमने जो है आए दिन ये देखा है कि सुपौल रेलवे स्टेशन पर जो है काफ़ी सारी एक्सप्रेस ट्रेन खड़ी होती है, जिनका जो है प्रचालन सहरसा से होना होता है, क्योंकि सहरसा में जो है कभी कभी जो होता है प्लेटफॉर्म की कमी पड़ जाती है, जिस वजह से जो है ज़्यादा ट्रेन वहाँ पर जो है खड़ी नहीं हो पाती है। इसलिए जो है अधिकतर ट्रेनों को जो है कभी कभी सुपौल भेज जाता है। उनमें से जो है कभी कभी पुरवैया होती है, कभी कभी वैशाली भी आ जाती है, या फिर कभी कभी जनहित भी आ जाती है। तो सोचिए दोस्तों अगर जनहित एक्सप्रेस को जो है सुपौल से ही खोला जाए तो कितना अच्छा होगा यहाँ के क्षेत्रवासियों के लिए, कि उनको जो है एक डायरेक्ट कनेक्शन मिल जाएगा सुपौल से लेकर पटना तक, जिसके लोग लोग जो है काफ़ी दिनों से उम्मीद लगाए रखे हैं कि कब जो है यहाँ से सुपौल से पटना के लिए वो लोग ट्रेन से सफ़र करेंगे। दोस्तों अब देखना ये है कि आने वाले समय में होता क्या है, क्या यहाँ पर ट्रेन चलता भी है या नहीं, और खासकर जिस रूट की बात हो रही है उस रूट पर, यानी कि सुपौल से लेकर सरायगढ़, निर्मली, झंझारपुर के रूट पर जो है पटना के लिए ट्रेन चलता है या नहीं। अभी की बात करें तो अभी जो है जिस हिसाब से जो है पत्र लिखा गया है उसका जो है अप्रूवल कोई नहीं आया है कि इस पर जो है ट्रेन चलाया जाएगा। देखते हैं आने वाले समय में जो है इस रूट पे जो है पटना के लिए ट्रेन चलाने के लिए अप्रूवल मिलता है या नहीं। दोस्तों ऐसे ही मैं आप सभी को अपने चैनल के माध्यम से काफ़ी सारे और भी नए नए अपडेट्स देते रहूँगा, तो आप सभी जो है हमारे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता हूँ मैं आप सभी से बहुत ही जल्द एक नई वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय मिथिला।